Hello everyone, welcome to our channel that is Study Genes. I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो, आज हम current affairs डिस्कस करने वाले हैं सिक्सटीन अगस्त से लेकर 22 अगस्त तक। ये वीकली currentaffairs की सीरीज़ है हमारी, जो कि हर संडे को हम आपके लिए लाते हैं। सो, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लीज़ वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। सो टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू कर देते हैं। सो, सबसे पहले हम हर बार की तरह नेशनल currentaffairs को ही डिस्कस करेंगे। Son Chidiya campaign has been launched by the Ministry of Housing and the Urban Affairs, launched for the marketing of this urban self help groups products. So Son Chidiya एक कैंपेन है जो कि Ministry of Housing and Urban Affairs के द्वारा लॉन्च की गई है। मैंने साथ साथ में सभी मिनिस्ट्रीज़ का जिक्र कर दिया है कि कौन सी मिनिस्ट्री किस मिनिस्टर के पास है, जो भी मुझे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लगी है कि बतानी चाहिए। सो, अ, यहाँ पे हम याद रख लेंगे कि Ministry of Housing and Urban Affairs जो है वो हरदीप सिंह पुरी जी के पास है अभी। ये पहले हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर थे, बट अभी अभी उनको, अ, ये मिनिस्ट्री मिली है। सो, ये सोन चिड़िया एक्चुअल में है क्या? ये एक कैंपेन है जो कि स्पेशली फोकस कर रहा है, अ, वीमेंस को, वीमेन एम्पावरमेंट के लिए ही ये कैंपेन शुरू किया गया है। सो, ये सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो भी होते हैं जिनमें वुमेंस कोई प्रोडक्ट्स बनाती हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा आउटरीच करने के लिए, उनकी ज़्यादा से ज़्यादा, अ, सेल करने के लिए उनको ये उस तरह का कैंपेन बनाया गया है। और याद रख लेंगे आप, कैंपेन का नाम है सोन चिड़िया और Ministry of Housing and Urban Affairs ने इसे लॉन्च किया है। सो नेक्स्ट पे चलते हैं। ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम अभी अभी ये सियाचिन ग्लेशियर में हुआ है और इनको, इसको जो है वो, अ, किसने फ्लैग ऑफ किया है, मतलब किसने चलाया है, ये Ministry of Social Justice and Empowerment, अ, ने ये चलाया है। और ये सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट जो है वो हमारे वीरेंद्र कुमार जी के पास है ये मिनिस्ट्री। सो ये सियाचिन ग्लेशियर में ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम जो चला है ये एक तरह से डिसेबल मतलब दिव्यांग पर्सन्स के लिए है ये। अ, इसमें क्या था कि उन्हें, अ, ए-, एक वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट करना था जिसके बीच में वो कुछ दिव्यांग पर्सन्स को अपने साथ लेके जाएंगे सियाचिन की हाईएस्ट बैटल ग्राउंड, अ, एरिया पे, जो सबसे ऊंची पीक है सियाचिन ग्लेशियर में, वहाँ पर, और एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जाएगा। सो ये अभी-अभी हुआ है ये, तो आप याद रखेंगे। अच्छा एक कैंपेन था और इसने वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया है। सो याद रखेंगे आप, ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम जो है वो रिलेटेड है दिव्यांग पर्सन्स को हाईएस्ट, अ, बैटल ग्राउंड तक, वर्ल्ड के हाईएस्ट बैटल ग्राउंड जो कि सियाचिन ग्लेशियर में है, वहाँ तक लेके जाना। अ, और उस पोस्ट का नाम जो है वो कुमार पोस्ट के नाम से जानी जाती है वो। सो वहाँ तक जाने के लिए उन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। अ, सो याद रखेंगे आप ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम।
ओके, सो नेक्स्ट बात करते हैं, Ministry of Social Justice and Empowerment has launched an online portal named Tapas. Tapas की फुल फॉर्म भी लिखी गई है, training for augmenting productivity and services to provide filmed lecture courses and e-study material in the field of social defense. So Tapas क्या है एक, ये इसके अंदर मतलब ये एक ऐसा कैंपेन है जिसके अंदर ई स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा और फिल्म लेक्चर्स भी, कोर्सेज भी, जैसे कि आजकल आपको मालूम ही है कि बहुत बड़, जैसे अनअकैडमी प्रोवाइड करता है, हमारे चैनल पे भी आपको लेक्चर्स देखने को मिलते हैं। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक नहीं देखा है कम्प्लीटली तो आप प्लेलिस्ट देख सकते हैं, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। हम हर संडे को स्टैटिक पार्ट भी लाते हैं जिसकी वीडियो हर दोपहर को बारह बजे अपलोड करते हैं हम स्टैटिक जीके के लिए। सो, इसी तरह के लेक्चर्स जो हैं वो तपस प्रोग्राम के अंदर डिफेंस सेक्टर को मद्देनज़र रखते हुए डिज़ाइन किया गया है ये। सो, और ये जो लॉन्च किया गया है तपस पोर्टल, ये किसके द्वारा किया गया है? Ministry of Social Justice and Empowerment. और किसके पास है ये? पीछे भी अभी हमने बात की थी इसकी, तो ये किसके पास है? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जी के पास है ये मिनिस्ट्री, ठीक है। सो याद रखेंगे इसको। नेक्स्ट बात करते हैं, four more wetlands from India have been added to the list of Ramsar sites. Two of these sites are in Haryana named Sultanpur and Vindavas, while the other two are in Gujarat, Thol Lake Wildlife Sanctuary and Wadhwana wetland. So अभी अभी ये बहुत ही हाईलाइटेड एक news थी ये, और ये ऐसे एग्ज़ाम्स में तो मतलब ऐसे क्वेश्चंस बहुत आते हैं एग्ज़ाम्स में रामसर साइट्स जो के ऊपर। और अभी अभी पहले 42 थी ये और अब इंडिया में 46 हो गई हैं, चार नई ऐड हुई हैं। और दो जो हैं वो हरियाणा में है, सुल्तानपुर जो कि वहाँ का नेशनल पार्क भी है उसका, सुल्तानपुर एक, सो वो एक सुल्तानपुर हो गया, एक विंदावास हो गया, ये हरियाणा में है, गुजरात में थोल लेक है और वधवाना वेटलैंड है। सो याद रखेंगे आप, चार अभी ऐड हुई हैं और एक हरिया दो हरियाणा में है, दो गुजरात में है। हो सके तो आप नाम भी बिल्कुल याद कर ही लीजिए बिकॉज एग्ज़ाम में पूछ लिया जाता है इनके बारे में। और रामसर कन्वेंशन के आपको पता ही होगा, ये वेटलैंड्स को प्रिजर्व करने के लिए बनाई गई थी और 1971 में बनाई गई थी ये। और रामसर एक्चुअल में है क्या, ये एक जगह का नाम है जो कि ईरान में है, जहाँ पे ये पैक्ट फर्स्ट टाइम साइन किया गया था। सो याद रख लेंगे आप, इंडिया में पहले 42 थी, अब 46 हो चुकी हैं। और हो सके तो बिल्कुल याद कर लीजिए नाम, सुल्तानपुर और विंदावास और Thol Lake Wildlife Sanctuary and Wadhwana wetland, ठीक है। सो नेक्स्ट बात करते हैं, India will be energy independent country by twenty O forty seven. Okay, so ये अभी अभी आपने अगर news सॉरी वो सुना होगा फिफ्टींथ अगस्त का, अगर आपने भाषण स्पीच सुनी होगी नरेंद्र मोदी जी की, तो उन्होंने बोला है उसमें कि हम एनर्जी इंडिपेंडेंट हो जाएंगे 2047 तक। सो आप जस्ट ईयर याद रख लीजिए कि कब तक इंडिया ने टारगेट सेट किया है एनर्जी इंडिपेंडेंट कंट्री बनने का, तो 2047 तक। ओके, सो नेक्स्ट बात करते हैं। PM Narendra Modi on 15th August announced an ambitious rupees 100 lakh crore holistic infrastructure development program Gati Shakti, which is aimed at boosting employment opportunities and productivity of industries. So ये भी 15 अगस्त को ही अनाउंस किया था नरेंद्र मोदी जी ने अपनी स्पीच में कि हम 100 लाख करोड़ रुपया खर्च करेंगे ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो सके, और इस प्रोग्राम का नाम उन्होंने गति शक्ति बताया है। गति शक्ति नाम से ये प्रोग्राम चलेगा और ये बूस्ट करेगा एम्प्लॉयमेंट को और अपॉर्चुनिटी और प्रोडक्टिविटी ऑफ इंडस्ट्रीज़ को। ठीक है, सो आप सबसे पहले तो याद रख लेंगे कि कितना अमाउंट इसके लिए एलोकेट करने के लिए बोला है, तो 100 लाख करोड़। ठीक है, सो और मोस्ट इम्पोर्टेंट इसका प्रो, प्रोग्राम का नाम क्या रहेगा, गति शक्ति है इसका नाम। ओके, सो नेक्स्ट बात करते हैं। Ministry of Housing and Urban Affairs have approved proposal for the construction of 16,488 houses under Pradhan Mantri Awas Yojana. So सुना ही होगा आपने इसके बारे में, प्रधानमंत्री आवास योजना, और इसके अनुसार इसके अंतर्गत ही जो है वो 16,488 घर बनाए जाएंगे। ठीक है, और ये मिनिस्ट्री जो है Ministry of Housing and Urban Affairs जो है वो किसके पास है, हरदीप सिंह पुरी जी के पास है। सो आप नंबर्स याद रख, रख, रख लीजिए कि 16,488 घर बनवाए जाएंगे। अ, इसका प्रपोजल जो है वो अप्रूव कर दिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग और अर्बन अफेयर्स के द्वारा। ओके, सो नेक्स्ट चलते हैं। Minority Affairs Minister Mukhtar Abbas Naqvi has said that 75 Hunar Haats will be organized across the country under आज़ादी का अमृत महोत्सव। आज़ादी का अमृत महोत्सव हमें अभी हमने मनाया है सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे को। सो 75 ही हुनर हट्स, हुनर हट्स क्या होती हैं कि ऑल ओवर दी इंडिया जो है वो मतलब डिफरेंट डिफरेंट क्राफ्ट आर्ट्स के जो फेयर्स लगते हैं उस तरह का एक वो लगता है मेला टाइप। सो उसी को बोलते हैं 75 हुनर हट्स। और ये जो है वो, वो माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्टर के द्वारा ही इसको हरी झंडी दी जाती है। सो कौन है हमारे ministry of minority affair minister Mukhtar Abbas Naqvi. एक तो अभी अभी रीशफल रीशफलमेंट हुई है मिनिस्ट्रीज़ की। सो आप बिल्कुल याद रख लीजिए अब किस किस के पास मिनिस्ट्रीज़ आई हैं दोबारा से रीशफल होने के बाद, बिकॉज इनके ऊपर से क्वेश्चन ज़रूर आ सकता है।
ठीक है, सो नेक्स्ट बात करते हैं Union Minister for Agriculture and Farmer Welfare Narendra Singh Tomar inaugurated the world's second largest refurbishment state of the art national gene bank at the National Bureau of Plant Genetic Resource Resources in New Delhi. So national gene, gene bank क्या है कि इसके अंदर जो है वो हम प्लांट्स के जो सीड्स होते हैं ना, सो उनको रखेंगे, उनको उनकी प्रिजर्वेशन करेंगे और इसके ऊपर रिसर्च भी की जाएगी। सो आपको याद रखना है कहाँ पे ये खुला है, कहाँ पे ये खुला है, तो ये न्यू दिल्ली में खुला है और ये वर्ल्ड का सेकंड है। ओके, सो याद रखेंगे आप। और किस कौन कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है ये, तो एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर की मिनिस्ट्री के द्वारा इनॉग्रेट किया गया है। और कौन है उसके minister, Narendra Singh Tomar ji. Okay, so next बात करते हैं 75 Vande Bharat trains would connect different parts of the country in 75 weeks of the celebration of Azadi का अमृत महोत्सव। सो प्रधानमंत्री जी ने ही हरी झंडी दी है 75 वंदे भारत ट्रेन्स को। सो, याद रख लेंगे आप, ये भी इंडिपेंडेंस डे वाले दिन ही हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं the Vice President of India M Venkaiah Naidu laid the foundation stone of the Innovation and the Development Centre of Jawaharlal Nehru Centre for Advance Scientific Research. और ये कहाँ खोला गया है? बेंगलुरु में खोला गया है। किन के द्वारा इसको फाउंडेशन स्टोन ले रखा गया है इसका, तो एम वेंकैया नायडू जो कि हमारे वाइस प्रेसिडेंट भी हैं। सो याद रख लेंगे आपकी राज्यसभा का जो स्पीकर जो होता है वो हमारे वाइस प्रेसिडेंट ही होते हैं। ये डिफ़ॉल्ट है, ये ये चेंज नहीं होता। जो भी हमारा वाइस प्रेसिडेंट बनता है वही हमारे लोकसभा के स्पीकर भी, सॉरी राज्यसभा के स्पीकर भी बनते हैं। ओके, और लोकसभा के स्पीकर जो हैं करंटली वो ओम बिरला जी हैं। और याद रख लेंगे आप ये की फैक्ट, छोटे छोटे से क्वेश्चन होते हैं, अगर आ जाएं तो ईजिली स्कोरिंग होते हैं ये। सो आपने याद रख लेना है Jawaharlal Nehru Centre for Advance Scientific Research जो है वो खोला गया है बेंगलुरु में। ओके, सो नेक्स्ट बात करते हैं according to the Union Minister of State for Skill Development and Entrepreneurship Rajeev Chandrasekhar, six lakh villages in India will get internet connectivity by twenty twenty four under the Bharat Net program. ठीक है, सो आपसे पूछ लिया जा सकता है बिकॉज अभी अभी चला है ये भारत नेट प्रोग्राम कि इसके अंतर्गत छः लाख विलेजेस तक हम नेट की कनेक्टिविटी को पहुंचा देंगे 2024 तक। ओके, सो ये जो है हमारे यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं ये हमारे for skill development and entrepreneurship Rajeev Chandrasekhar. और हमारे जो यूनियन मिनिस्टर हैं वो हैं धर्मेंद्र प्रधान जी, जो कि पहले पेट्रोलियम मिनिस्टर थे बट अभी रीशफलिंग के बाद इनको ये मिनिस्ट्री मिली है, union minister of skill development and entrepreneurship. Okay, so याद रख लेंगे आप, छः लाख विलेजेस को इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रोवाइड की जाएगी 2024 तक। और प्रोग्राम का नाम क्या है? भारत नेट प्रोग्राम के अंतर्गत। ओके, सो आगे बात करते हैं। Union health and family welfare minister Mansukh Mandaviya has announced a package of more than 1300 crore rupees for the infrastructure development in the health sector of the north eastern states. So north eastern के लिए जो है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए तेरह हज़ार करोड़ रुपए जो है वो देगा हमारा हेल्थ और फैमिली वेलफेयर की मिनिस्ट्री। और अभी अभी ये मिनिस्ट्री किसको मिली है? मनसुख मांडविया जी को मिली है। ठीक है, सो आप अमाउंट याद रख लीजिए बिकॉज अमाउंट पे क्वेश्चन आ जाता है कि कितना अमाउंट एलोकेट हुआ है। तो तेरह हज़ार तेरह सौ करोड़ जो है वो एलोकेट हुआ है। और कहाँ के लिए हुआ है? नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के लिए भारत की, मतलब जो सिक्किम, असम, मिजोरम या ये हमारे नॉर्थ ईस्ट में पड़ते हैं ना, तो उन स्टेट्स के लिए। ओके, सो आगे बात करते हैं। India in collaboration with United Nations launched a technology platform Unite Aware to ensure the safety and the security of peacekeepers who are operating across the world. So अभी अभी हाल ही में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हो जाता है बिकॉज आपने अफगानिस्तान का सुना ही होगा, वहाँ से सभी ने अपनी अपनी एम्बेसीज को बुला लिया है एक्सेप्ट चाइना, पाकिस्तान और रशिया के अलावा। सो, जितने भी हमारे पीस कीपर्स होते हैं सो, उनकी ही सेफ्टी के लिए ये प्रोग्राम जो है ये चलाया गया है यूनाइटेड नेशंस के द्वारा। तो आप याद रख लेंगे यूनाइट अवेयर, यूनाइट अवेयर है इसका नाम, ओके, इस टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म का नाम। और क्या करेगा ये? प्रोवाइड करेगा सिक्योरिटी हमारे पीस कीपर्स को जो कि अक्रॉस द वर्ल्ड जो हैं वो ऑपरेट कर रहे हैं। ओके, सो आपको ये भी पता होगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का भी हेड भी बना है इंडिया एक महीने के लिए। सो याद रखेंगे आप ये चीज़ें। आप अगर आप पहले से पीछे से आप जुड़ते आएंगे, आप weeklycurrentaffairs देखते रहेंगे तो आपको बहुत ईजिली सब कुछ आपको याद होने भी लग पड़ेगा बिकॉज currentaffairs आगे से आगे एक जुड़ते जाते हैं, जुड़ते जाते हैं, उनके ऊपर news बनती जाती है। सो अगर आपको थोड़ा बहुत भी पीछे का पता होगा तो आपको ईजिली उस टाइम पे याद आ जाएगा, अच्छा ये पहले हाँ ऐसा था, मैंने पढ़ा था इसके बारे में। सो जितना हो सके आप हर वीकली ज़रूर पढ़िए और अगर आप हमारे चैनल से पढ़ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, अच्छा लगता है। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। India India Ratings and Research has revised India's GDP forecast growth forecast for financial year 2022 to 9.4%. So India Rating and Research ने जो अभी अनुमान लगाया है कि हमारी जीडीपी किस लेवल से ग्रो कर सकती है फाइनेंशियल ईयर 22 में, तो 9.4% भी तक कर सकती है। बट उन्होंने लिमिट भी ये लगा दी है कि ये तभी हो सकता है जब हमारा वैक्सीनेशन प्रोग्राम जो है वो चलता रहे और अच्छे से चलता रहे, फास्ट पेस में चले, तो जल्दी ये चीज़ें होने लग पड़ेंगी, हमारी इकोनॉमी दोबारा ट्रैक पे आ जाएगी। ठीक है, सो नेक्स्ट बात करते हैं। Union Education Minister Dharmendra Pradhan has virtually inaugurated the Centre for Research and Innovation in Artificial Intelligence set up at the Indian Institute of Technology Hyderabad. ठीक है, सो क्या जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं, एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, उन्होंने क्या किया है, इनॉग्रेट किया है Centre for Research and Innovation in Artificial Intelligence के लिए। सो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर काम होगा सो इस सेंटर में। तो ये सेंटर कहाँ पे बनाया गया है, तो ये बनाया गया है आईआईटी हैदराबाद में। Okay, so I think national वाले इतने ही थे, इंटरनेशनल की बात कर लेते हैं। So the United Nation has urged Afghanistan's neighbours to keep their borders open as the number of the civilian fleeing the Taliban onslaught is increasing. So आपको पता ही होगा अभी अभी अफ़गानिस्तान में क्या चल रहा है, बहुत ही दिल दहला देने वाला दृश्य है इस टाइम अफ़गानिस्तान का। हर कोई चाहता है कि हम छोड़ दें अपनी कंट्री, और सो यूनाइटेड नेशंस ने जो है सभी से दरख्वास्त की है नेबरिंग कंट्रीज़ को कि वो उन शरणार्थियों को शरण दें अपनी अपनी कंट्रीज़ में। सो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। मयुद्दीन यासीन, मयुद्दीन यासीन, सॉरी मैंने गलत पढ़ दिया है, Muhyiddin Yassin has resigned as the Prime Minister of Malaysia. So इन्होंने अभी अभी रिज़ाइन कर दिया है, मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर थे ये। सो, याद रख लेंगे, मैंने आगे भी जिसने अभी अभी किंग ने जो है वो अपॉइंट कर भी दिया है नया प्राइम मिनिस्टर। सो इस्माइल साबरी याकूब जो है उनका नाम है, मैंने नेक्स्ट में ही लिखा है, the king of Malaysia country has appointed Ismail Sabri Yaakob as the prime minister. ठीक है, सो याद रख लेंगे आप। वैसे हमारे नॉर्मल एग्जाम्स में तो इतना नहीं आता है, बट आप प्लीज़ कैपिटल और करेंसीज ज़रूर याद रख लीजिए, जो कि मलेशिया की कैपिटल जो है वो कुआलालंपुर है और करेंसी जो है वो मलेशियन रिंगिट है। ठीक है, सो ये आपसे ज़रूर पूछा जा सकता है, बिकॉज जो भी इंटरनेशनल कंट्रीज़ news में चल रही होती हैं सो उनके बारे में आप ज़रूर ध्यान रखिए कि उनकी कैपिटल और करेंसी क्या है। ओके, सो नेक्स्ट बात कर लेते हैं ज़ैम्बिया के बारे में। ज़ैम्बिया में भी अभी अभी प्रेसिडेंटल इलेक्शन हुए हैं। सो वहाँ के जो जीते हैं उनका नाम हकाइंदे हिचिलमिया है। सॉरी अगर मैंने गलत पढ़ दिया हो। सो अभी अभी इन्होंने जो है वो वहाँ का प्रेसिडेंटल इलेक्शन जीता है। और आप ज़ैम्बिया की जो है वो कैपिटल याद रखिए, रख लीजिए, ल्यूसाका है और करेंसी जो है वो ज़ैम्बियन कवाश है। ओके, और नेक्स्ट बात कर लेते हैं अब्दुल गनी बरादर जो है वो तालिबान के लीडर हैं, जो कि अभी अभी बन सकते हैं अफ़गानिस्तान के न्यू प्रेसिडेंट। सो अभी ये जो है ये तालिबान के लीडर हैं जो कि अपनी दावेदारी कर रहे हैं न्यू प्रेसिडेंट के लिए। सो याद रखेंगे आप। नेक्स्ट बात कर लेते हैं Justice Ayesha Malik became the first women chief justice of Pakistan. So Ayesha Malik ji हैं जो हैं अभी अभी वुमेन चीफ जस्टिस बनी है पाकिस्तान की। और शायद अब इंडिया भी जो है वो फर्स्ट टाइम एक सी जी आई को देखने वाला है, सुप्रीम कोर्ट के सी जी आई को एज ए वुमेन। सो because C V Ramanan ji का जो है वो कार्यकाल ख़त्म होने वाला है। सो देखते हैं। सो नेक्स्ट बात करते हैं China has finally approved a three child policy and has marked a major policy shift to prevent a steep decline in the birth rate in the country. So आपको मालूम ही होगा कि चाइना ने जो है वो वन चाइल्ड पॉलिसी को जो है वो पारित किया हुआ था कि एक से ज़्यादा बच्चे जो है वो कोई नहीं करेगा। सो, उस वो एक्चुअल में जो वो स्कीम है वो एक्चुअल में एक तरह से फेल होती नज़र आ रही है, बिकॉज चाइना का बर्थ रेट जो है वो बहुत गिर गया है, इसलिए चाइना ने अब थ्री चाइल्ड पॉलिसी को जो है वो अप्रूव कर दिया है। ओके, सो नेक्स्ट बात कर लेते हैं द कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ 26, जिसको हम कॉप 26 के नाम से भी जानते हैं, वो कहाँ हो रही है? ग्लासगो में हो रही है, स्कॉटलैंड में है। ये एक स्कॉटलैंड का शहर है ये एक, और स्कॉटलैंड कहाँ है हमारा? यूनाइटेड किंगडम में। ठीक है, सो आप जस्ट याद रख लीजिए कि यूके में हो रही है कॉप 26। ओके, सो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, आगे बात करते हैं बैंकिंग एंड फाइनेंस की बात कर लेते हैं। ओके, सो Karnala Nagari Sahakari bank limited whose license was cancelled by RBI is in Maharashtra. ठीक है, सो आप याद रख लीजिए करनाला नागरी सहकारी बैंक का जो है वो कैंसिल कर दिया गया है आरबीआई के द्वारा लाइसेंस। सो ये कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं HDFC bank has announce the introduction of green and sustainable deposits to safeguard the environment from climate change. So HDFC Bank ने इंट्रोड्यूस किया है ग्रीन एंड सस्टेनेबल डिपॉजिट्स के लिए, ठीक है। एक उन्होंने चलाया है ये programme green and sustainable deposits के लिए, ताकि वो इन्वायरमेंट के लिए कुछ कर सके, इन्वायरमेंट को सेव सेव कर सकें क्लाइमेट चेंज से, ठीक है। सो आप याद रख लेंगे कि क्या नाम है इसका, ग्रीन एंड सस्टेनेबल डिपॉजिट्स, और ये किसके द्वारा चलाया गया है, एचडीएफसी बैंक के द्वारा चलाया गया है। और बैंक के पेपर्स में कई बार चेयरमैन, हेडक्वार्टर्स, टैगलाइंस पूछ ली जाती हैं, सो मैंने अब से ये भी ऐड करना शुरू कर दिया है। जैसे कि चेयरमैन ऑफ एचडीएफसी जो हैं वो अतनु चक्रवर्ती जी हैं, और हेडक्वार्टर जो है इसका मुंबई में है, और टैगलाइन क्या है एचडीएफसी की, we understand your world. So आप याद रख लीजिए, बैंकिंग के एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है, ठीक है। सो नेक्स्ट बात करते हैं, Indian Bank recently launch its flagship business mentoring programme MSME Prerna in West Bengal, ठीक है। एज द नेम प्रिस्क्राइब्ड कि एमएसएमई को ही एक टारगेट रख के ये स्कीम लॉन्च की गई है, और किसके द्वारा लॉन्च की गई है, इंडियन बैंक के द्वारा लॉन्च की गई है। याद रख लीजिए आप, स्कीम का नाम क्या है, एमएसएमई प्रेरणा, और कहाँ पे हो, हुई है ये, वेस्ट बंगाल में लॉन्च हुई है। और एमडी और सीईओ जो हैं वो पद्मजा चंद चंदुरुरु हैं, जो कि इसके एमडी और सीईओ हैं, और हेडक्वार्टर जो है इसका वो चेन्नई में है, और टैगलाइन जो है वो है रिलेशनशिप बियॉन्ड बैंकिंग। सो आप इसको याद रख लीजिए। नेक्स्ट बात करते हैं, the Reserve Bank of India has introduce the financial inclusion index. So ये अभी अभी रिसेंटली हुआ है और news में भी था ये। सो इसको तो आप बिल्कुल याद रख लीजिए कि किसने इंट्रोड्यूस किया है फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स, तो ये आरबीआई ने इंट्रोड्यूस किया है। और ये क्या मेज़र करेगा, ये फाइनेंशियल इंक्लूजन मतलब कि जो भी पैसा इंडिया में आ रहा है या दिया जाता है उसको मेजर करेगा कि इंडिया में कितना पैसा इस टाइम पे सर्कुलेट हो रहा है, ठीक है। सो याद रखेंगे आप, फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स बन जाएगा आपसे ये, और ये आरबीआई के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया है। आगे बात कर लेते हैं, Bank of Maharashtra has emerged as the top performer among the public sector lenders in terms of loan and saving deposits growth. So Bank of Maharashtra जो है वो टॉप परफॉर्मर रहा है पब्लिक सेक्टर लेंडिंग में, मतलब कि लोन्स देने में और सेविंग डिपॉजिट्स में भी। सो याद रख लेंगे आप, बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने टॉप किया है। सो हेडक्वार्टर कहाँ है बैंक ऑफ महाराष्ट्र का, पुणे में है, और टैगलाइन क्या है, one family one bank. Okay, आगे बात करते हैं Karnataka Vikas Grameena Bank in association with the Karnataka government has launched the farmer registration and unified beneficiary information system, जिसको फ्रूट्स के नाम से भी जाना जा रहा है।
सो इस पोर्टल को जो है वो लॉन्च किया गया है कर्नाटका गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। और किसके, किस बैंक के साथ मिलकर किया गया है? ये कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक के साथ मिलकर किया गया है। आप याद रख लीजिए फ्रूट्स की फुल फॉर्म क्या है, farmer registration and unified beneficiary information system, ठीक है। और सीएम जो हैं वो कर्नाटका के बसवराज बोमाई जी हैं और कैपिटल जो है वो बेंगलुरु है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, General Insurance Corporation has to shut down its Dubai office as its license was not renewed by the Dubai authority. So GIC जो है वो अपना दुबई का ऑफिस जो है वो बंद करने वाला है और बिकॉज दुबई की जो अथॉरिटी ने वो लाइसेंस उनका रिन्यू नहीं किया है। सो ये अब से जो है अपने सारे ऑपरेशन जो कैरी फॉरवर्ड करेंगे वो इंडिया की गिफ्ट सिटी से करेंगे। और गिफ्ट सिटी कहाँ है इंडिया की? गुजरात में है। ये क्वेश्चन भी आ सकता है आपको। और इस गिफ्ट सिटी का फुल फॉर्म क्या है गिफ्ट का? Gujarat international finance tech city, okay, याद रख लीजिए, याद रख लीजिए आप, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, the World Bank group member IFC has extended 75 million और 557 crore debt support to industrial real estate and logistic parks developers Indo Space Logistic Funds to develop logistic and industrial parks to enhance warehousing and supply chain infrastructure in India. So World Bank ने जो है वो 75 मिलियन रुपीस का जो है लोन जो है वो एक्सटेंड किया है और किस लिए किया गया है? ताकि इंडिया में वेयर हाउस कैपेसिटी बढ़ाई जा सके। ओके, सो ये जो है वो आप याद रखेंगे कि हेडक्वार्टर कहाँ है वर्ल्ड बैंक का? वॉशिंगटन डीसी में है, जो कि यूएसए में है। और टैगलाइन क्या है वर्ल्ड बैंक की? Working for a world free of poverty, ठीक है। सो गरीबी से निकालना ही जो है वो टैगलाइन है इसकी। और प्रेसिडेंट जो हैं वो वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक के करंट जो हैं वो डेविस मालपास जी हैं। सो याद रख लीजिए आप इन्हें। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, Kotak Mahindra Bank has launched do it yourself repayment platform for missed loan repayment. So जिन जिन्होंने अपनी लोन की रीपेमेंट नहीं की है सो उनको मिस कर दिया है। सो एक कैंपेन चलाया जा रहा है कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा जिसका नाम उन्होंने रखा है do it yourself. सो उनको खुद आके ही मतलब कि सब कुछ करना पड़ेगा ये। सो एमडी और सीईओ जो हैं वो उदय कोटक जी हैं, बहुत ही रिनाउंड नेम है ये बैंकिंग इंडस्ट्री का, इनके साथ में पूरा ट्रस्ट जुड़ा है। और हेडक्वार्टर जो है इसका मुंबई में है और टैगलाइन जो है वो लेट्स मेक मनी सिंपल है कोटक महिंद्रा बैंक की, ठीक है। सो आगे बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं, India has signed a uh, 500 million US dollar loan agreement with Asian Development Bank to expand the metro rail network in Bengaluru. ठीक है, so A D B bank, Asian Development Bank, जिसका हेडक्वार्टर फिलीपींस में है, उसने एग्रीमेंट किया है 500 मिलियन डॉलर का इंडिया के साथ, ताकि वो एक्सपेंड कर सके मेट्रो रेल नेटवर्क को। ठीक है, और ये कहाँ पे है? बेंगलुरु में है। ओके, सो मैंने सभी सभी के जो भी मेरे को इंपॉर्टेंट लग रहे थे, जैसे हेडक्वार्टर्स हो गए, कौन उसको लीड करता है बैंक को, ठीक है, मैंने सब कुछ साथ में लिख दिया है। आगे बात करते हैं, World Bank has launched a new cyber security multi donor trust fund. So World Bank के द्वारा ही ये चलाया गया है, अ, cyber security multi donor trust fund. So इसमें क्या होगा, जो भी वर्ल्ड बैंक की मेंबर कंट्रीज होंगी, जो, अ, मतलब एक तरह से डेवलप्ड कंट्रीज़ का जो है उनसे डोनेशन लिया जाएगा और किसी हेल्पफुल जिसको ज़रूरत है नेशन को उसको दिया जाएगा इसके अंतर्गत। सो आप बस इतना याद रख लीजिए कि क्या नाम है, मल्टी डोनर ट्रस्ट फंड जो है वो किसके द्वारा बनाया गया है, वर्ल्ड बैंक के द्वारा। सो आगे बात करते हैं, finance minister Nirmala Sitharaman launches Ubharte Sitare fund for export oriented firms and startups. So ये तो आज की, मतलब कल की ही news होगी मेरे ख्याल से, या मे बी 22 की ही है, आज की ही है, कि निर्मला सीतारमन जी ने वो लॉन्च किया है उभरते सितारे फंड। ठीक है, अ, ये किसके लिए चलाया गया है, स्पेशली किस पे फोकस है इनका, जो भी, अ, एक्सपोर्ट करते हैं फर्म्स या जो नए स्टार्टअप्स हैं हमारे। और ये जो है वो, अ, ये जो फंड जो बनाया गया है ये किसके द्वारा जो है, कौन से बैंक जो है इसको लीड कर रहे हैं, तो ये एग्जिम बैंक के द्वारा ये फंड और सिडबी बैंक के द्वारा ये फंड बनाया गया है। सो सिडबी का फुल फॉर्म क्या होता है, small industries development bank of India. So इस बैंक का क्या काम है, it only focuses on MSME sector. ये सिर्फ और सिर्फ एमएसएमई सेक्टर के ऊपर ही पैसा लगाते हैं और उसी को ही प्रमोट करते हैं। ठीक है, और एग्जिम बैंक जो है वो import export bank of India के नाम से जाना जाता है। और सिडबी बैंक के जो हेडक्वार्टर है वो लखनऊ में है और चेयरमैन उसके शिवा सुब्रमण्यम रमनन जी हैं। और जो हेडक्वार्टर एग्जिम बैंक का है वो मुंबई में है और एमडी और सीईओ जो है वो श्री डेविड रेस्क्यूना है इनका नाम। सो याद रख लेंगे आप। ओके, सो बैंकिंग और फाइनेंस भी यहीं तक था। सो आगे नेक्स्ट बात करते हैं हम स्पोर्ट्स की बात करते हैं। Uh, Men's T twenty World Cup 2021 will be hosted in Oman and UAE from 17th October to 14 November. ठीक है, so men's T twenty world cup जो है वो 2021 का जो है वो होस्ट किया जा रहा है कहाँ पे, ओमान में।
ठीक है, याद रखेंगे आप, ओमान और यूएई में किया जा रहा है host T twenty world cup जो मेंस का है। ठीक है, आगे बात करते हैं जो ओलंपिक्स 2024 जो है वो कहाँ होने वाले हैं? पेरिस में होने वाले हैं। ठीक है, पेरिस फ्रांस में होने वाले हैं। ठीक है, और अभी वाले टोक्यो में हुए थे जो कि जापान में है। नेक्स्ट बात करते हैं जेरर्ड मूलर जो कि अभी अभी गुजर चुके हैं, वो क्या थे? वो एक फुटबॉलर थे। ठीक है, और हर्षित राजा जो बने हैं वो अभी sixty ninth grand master of India बने हैं। ठीक है, सो ये तो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आप ज़रूर याद रख लीजिए नाम इनका, हर्षित राजा जी, जो कि अभी sixty ninth grand master of India बने हैं। मतलब ये खिताब किस में दिया जाता है? चेस में मिलता है ग्रैंड मास्टर का खिताब। ठीक है, कमोली कमोलिका बेरी जो हैं वो अभी आर्चरी से बिलोंग करती हैं, मतलब कि जो धनुष वो तीरंदाज जो होते हैं, और इन्होंने अभी अभी जो है वो जूनियर टाइटल जीता है आर्चरी यूथ वर्ल्ड चैम्पियनशिप का, और ये सेकंड बनी है दीपिका कुमारी के बाद। तो दीपिका कुमारी जी को आप जानते होंगे जिन्होंने अभी अभी टोक्यो ओलंपिक्स में भी पार्ट लिया था, बट सैडली वो मेडल नहीं जीत पाएंगी पाई थी, बट वो बहुत ही अच्छी आर्चरी प्लेयर हैं। सो नेक्स्ट बात करते हैं रौनक सदवानी जो कि अभी इमर्ज हुए हैं winner nineteenth Spilimbergo open chess tournament. So ये भी एक चेस टूर्नामेंट है और नाम बहुत ही ख़तरनाक है इसका। सो नाम याद रख लेंगे आप। वैसे मोस्टली केसेस में हम जो जहाँ तक मैंने एग्ज़ाम्स दिए हैं आज तक और देखा है, ग्रैंड मास्टर के बारे में ही पूछा जाता है। ये ऐसे ही करंट्स में था तो मैंने डाल दिया था। ओके, सो नेक्स्ट बात करते हैं लियोनल मेसी जो कि हाल ही में बहुत ही चर्चित प्लेयर हैं। ठीक है, इन्होंने अभी अभी बार्सिलोना छोड़ दी है और इन्होंने पेरिस की सेंट जर्मेनियन को ज्वाइन कर लिया है। ठीक है, सो याद रख लेंगे आप, पूछ लिया जाता है कई बार बिकॉज 21 ईयर का कॉन्ट्रैक्ट था इनका बार्सिलोना के साथ, सबसे पहले ज्वाइन की थी इन्होंने तो 21 साल बाद छोड़ी है। सो और बहुत ही रिनाउंड प्लेयर हैं ये फुटबॉल के, बहुत फ़ैन फॉलोइंग है इनकी। नेक्स्ट बात करते हैं the 2021 edition of the World Athletics under 20 championship has been started in Nairobi Kenya में। ठीक है, so world athletics under 20 championship कहाँ हो रही है? कीनिया में हो रही है। कीनिया का जो नैरोबी शहर है उसमें हो रही है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं renowned athletics coach O M Nambiar, आपने शायद नाम ना सुना हो उनका, बट ये पीटी उषा के जो थे वो कोच थे और ये हाल ही में अभी अभी हमें छोड़ के चले गए हैं, 89 इनकी उम्र थी। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं पर्सन इन news की। सो अभी अभी मैंने हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी मनाई है बाबा साहिब पुरंदरे की, जिनको अभी अभी हमने सेलिब्रेट किया है, जिनको बलवंत मोरेश्वर पुरंदरे के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। सो याद रखेंगे आप, ये बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी थी राइटर और थिएटर के फील्ड में, ठीक है। और ये महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे। चिन्मय चटर्जी जो थे वो अभी अभी हमें छोड़ के चले गए हैं और ये फुटबॉल गेम से बिलोंग करते हैं, ठीक है। जयदीप हर्डीकर जो कि ऑथर हैं बुक के, Ram Rao the story of India's farm crisis. So ये तो आप याद रख लीजिए बिकॉज बहुत ही अभी चर्चित में है, बिल्कुल करंट में है। जयदीप हर्डीकर इनका नाम है और इन्होंने लिखी है Ram Rao the story of India's farm crisis, ठीक है। सो इसके ऊपर क्वेश्चन ज़रूर आ सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं माकी काजी जो कि क्रिएटर हैं सुडोको के, ठीक है। आपने देखा होगा सुडोको का नाम सुना भी होगा, खेली भी होगी, न्यूज़पेपर्स में भी आती है ये गेम। इनका भी अभी देहांत हो गया है। ये फादर ऑफ सुडोको के नाम से जाने जाते थे और ये जापान से बिलोंग करते थे, ठीक है। The book title the dream of revolution a biography of Jayaprakash Narayan has been written by historian Vimal Prasad and authored by Sujata Prasad, ठीक है। सो एक बुक लिखी गई है the dream of revolution biography of Jayaprakash Narayan, और ये किसके द्वारा लिखी गई है? विमल प्रसाद और सुजाता प्रसाद के द्वारा, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं मनरीत सोढी सोमेश्वर जिन्होंने बुक लिखी है Lahore book one of the partition trilogy, ठीक है। सो याद रख लेंगे आप। Abhishek Sharma and D P Sinha authored the, sorry Abhishek Sharan नाम है इनका, और D P Sinha authored the book titled operation Trojan horse a novel inspired by true event. So Trojan horse जो है वो एक वायरस का नाम है, ठीक है। सो अभी अभी एक बुक लिखी गई है अभिषेक शरण और डी पी सिन्हा जी के द्वारा, ठीक है। ये बुक्स जो हैं वो पूछ ली जाती हैं, इसलिए मैं जो भी मेरे को मिलती हैं मैं मैं डाल देता हूँ। क्या पता कब जैसे कोई स्ट्राइक कर जाती है माइंड में कई बार एग्ज़ाम्स में, अगर एक बार भी पढ़ी हो तो, ठीक है। सो आगे बात करते हैं। मेजर जनरल राजपाल पुनिया जी ने बुक लिखी है, एक ऑथर की है, ऑपरेशन खुखरी, और ये जो है वो बेस्ड है सीरिया के ऊपर, ठीक है। सो याद रख लेंगे आप, ऑपरेशन खुखरी नाम है इस बुक का और ये राजपाल पुनिया जी के द्वारा ऑथर की गई है। फिर अभी अभी दीक्षा शिंदे जी अभी हाल ही में काफ़ी news में थी ये लड़की, ये चौदह साल की लड़की हैं जो कि औरंगाबाद से हैं, जिनको, जिन्होंने मतलब करिश्मा ही कर दिया है, जिन्होंने नासा की तरफ से जिनको ऑफ़र आया है पैनलिस्ट बनने का। और एक्चुअली उन्होंने पहले भी दो तीन बार जो है वो अपना रिसर्च जो उन्होंने उस पर की थी ब्लैक होल के ऊपर वो भेजी थी, तो थर्ड बार जो है नासा ने इनको कंसीडर कर लिया है। सो अभी हाल ही में news में है तो आप ज़रूर याद रखेंगे इनका नाम, ठीक है। राधा कृष्ण दमानी जी जो कि ऑनर हैं डी मार्ट के, वो ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स के टॉप हंड्रेड में जो है वो शामिल हो गए हैं। सो जब से रिलायंस और अमेज़ोन का फ्यूचर ग्रुप को लेके कोर्ट केस चल रहा है, तब से डी मार्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट में है। सो राधा कृष्ण दमानी जी उनके ऑनर हैं। सो अभी अभी ये ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स में नाइन्टी सेवन स्पॉट पे आ गए हैं, ठीक है। Former Uttar Pradesh chief minister Kalyan Singh जो कि अभी हमें छोड़ के चले गए हैं, ठीक है। बहुत ही रिनाउंड नेम है कल्याण सिंह जी का पूरी पॉलिटिक्स हिस्ट्री में, ठीक है। सो यही तक थे पर्सनस इन news. आगे बात कर लेते हैं अवार्ड्स की। So Mahatma Gandhi will be given the first congressional gold medal for recognition of his promotion of peace and non violence. So अभी अभी ये यूनाइटेड नेशंस ने स्टार्ट किया है ये, और फर्स्ट जो गोल्ड मेडल दिया जाएगा वो महात्मा गांधी जी को दिया जाएगा उनके पीस और नॉन वायलेंस के लिए, ठीक है। मनोज वाजपेयी एंड समांथा एक्नेनी जो कि द फैमिली मैन मूवी से संबंधित हैं दोनों कलाकार, इनको अभी अभी आ, आ, ये विनर बने हैं ये the latest edition of the Indian film festival of Melbourne awards के, ठीक है। सो आगे बात करते हैं अपॉइंटमेंट एंड रेजिग्नेशंस की, ठीक है। वंदना कटारिया जी जो कि उत्तराखंड की ब्रांड एम्बेसडर बनी हैं, ठीक है। और ये department of women empowerment and child development के एम्बेसडर बनी हैं। सो ये हॉकी की प्लेयर हैं वंदना कटारिया जी, ठीक है। मीराबाई चानू जो हैं वो अभी अभी ब्रांड एम्बेसडर बनी है एमवे इंडिया की, ठीक है। आगे प्रेरणा चोपड़ा, प्रियंका चोपड़ा जोनस जो हैं वो भी अभी अभी चेयरमैन बनी हैं जियो मैमी फिल्म फेस्टिवल की, ठीक है। और पहले जो थी वो दीपिका पादुकोण जी थी, सो अभी अभी प्रियंका चोपड़ा जोनस जी बनी हैं, ठीक है। फिर ओलंपियन पी आर श्रीजेश जो कि हॉकी के प्लेयर हैं, इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है आ, एडवेंचर टूरिज्म ऑफ केरला का, ठीक है। सो ये केरला के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं टूरिज्म के पी आर श्रीजेश, ठीक है। और आगे बात करते हैं Nitin Chugh has announced his retirement from the post of MD and CEO of Ujjivan Small Finance Bank, ठीक है। सो अभी अभी इन्होंने अपनी रिटायरमेंट अनाउंस कर दी है और ये एमडी और सीईओ थे उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के। एन के सिंह जो कि अभी अभी बने हैं फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के हेड, जो कि पहले मनमोहन सिंह जी थे, ठीक है। ये अभी अभी प्रेसिडेंट बने हैं institute of economic growth society के, ठीक है। सो ये इम्पोर्टेंट है, ये आ सकता है पेपर में, सो आप नाम याद रख लीजिए एन के सिंह, और ये फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन बने हैं और इन्होंने रिप्लेस किया है डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को, ठीक है। नकुल चोपड़ा जी जो कि अपॉइंट हुए हैं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मतलब सीईओ बार्क के, ठीक है। और बार्क की फुल फॉर्म क्या है? Broadcast audience research council of India, ठीक है। मतलब कि जो भी हमारे टीवी के ऊपर जो भी ब्रॉडकास्टिंग होती है उनके सीईओ बने हैं, ठीक है। आ, सो आगे बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेज़ की। कुछ इंपॉर्टेंट डेज़ जो हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। सिक्सटीन अगस्त को हमने डेथ एनिवर्सरी अटल बिहारी वाजपेयी जी की मनाई है। नाइनटीन अगस्त को मनाया है हमने वर्ल्ड फोटोग्राफी डे, और नाइनटीन अगस्त को ही वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे भी मनाया है हमने। ट्वेंटी अगस्त को हमने रिन्यूएबल एनर्जी डे मनाया है, और ट्वेंटी अगस्त को हमने सद्भावना दिवस मनाया है, ठीक है। और ट्वेंटी अगस्त को ही हमने वर्ल्ड मॉस्किटो डे मनाया है, ठीक है। सो सद्भावना दिवस जो है वो बर्थ एनिवर्सरी है राजीव गांधी जी की, याद रख लीजिए आप। नेक्स्ट बात करते हैं मिसलेनियस की। So India's first drone forensic lab and research centre have come up in Kerala. So ये केरला में बना है first drone forensic lab and research centre, ठीक है। और सीएम कौन है? श्री पिनराई विजयन, जो कि और कैपिटल है केरला की तिरुवनंतपुरम, ठीक है। आगे महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है ई क्रॉप सर्वे इनिशिएटिव, ठीक है। और सीएम जो है वो महाराष्ट्र के जो है वो उद्धव ठाकरे जी हैं। और ई क्रॉप सर्वे में एक्चुअली में क्या किया जाएगा, क्रॉप से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। सो आप याद रख लेंगे ई क्रॉप सर्वे जो है वो महाराष्ट्र में चलाया गया है, ठीक है। The legislative assembly of Tamil Nadu has presented a separate budget for agriculture. और ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि स्टेट ने अपना अलग से एग्रीकल्चर बजट जो है वो पास किया है, प्रेजेंट किया है, ठीक है। और याद रखेंगे आप, इसीलिए इंपॉर्टेंट भी हो जाता है कि तमिलनाडु ऐसी स्टेट बनी है और एग्रीकल्चर फॉर्म्स लॉ के ऊपर जो है वो काफ़ी प्रोटेस्ट भी चल रहा है, सो याद रख लेंगे आप। और सीएम जो है वो एम के स्टालिन हैं वहाँ के, और कैपिटल जो है वो चेन्नई है। Bihar state had decided the tag Garuda with GPS tracker to screen their motion as part of the efforts to concern to conserve them, ठीक है। सो गरुड़ क्या है, ये आपने देखा होगा आजकल तो बहुत ही कम देखने को मिलती हैं, जो कि चील्स होती हैं बहुत बड़ी जैसी, जिनका गला जो है वो उनके ऊपर कोई बाल नहीं होता, वो काफ़ी लंबा भी होता है। पहले काफ़ी पाई जाती थी, अब तो बहुत ही रेयरली दिखती हैं ऐसी चील्स। सो गरुड़ जिनको बोला जाता है, ठीक है। सो बिहार गवर्नमेंट जो है वो उनके ऊपर टैग लगा देगी एक, ठीक है, सो ताकि उनको ट्रैक भी किया किया जा सके और उनको कंजर्व किया जा सके। सो सीएम जो हैं वो नीतीश कुमार जी हैं बिहार स्टेट के, और कैपिटल जो है वो पटना है। WHO has created a new advisory group named the International Scientific Advisory Group for Origins of Novel Pathogen और सागो, ठीक है, या सेगो पढ़ लो, ठीक है। सो आप याद रखेंगे कि डब्ल्यू एच ओ ने जो है एक एडवाइजरी ग्रुप बनाया है, जो कि साइंटिफिक एडवाइजरी ग्रुप है, ठीक है, जो भी ओरिजिन होते हैं नोवल पैथोजेंस, मतलब पैथोजेंस जो भी वायरल फैलाने वाले बैक्टीरियाज और वायरसेस जो होते हैं उनको पैथोजेंस बोला जाता है, ठीक है। सो डायरेक्टर जो डब्ल्यू एच ओ के हैं वो डॉक्टर टेड्रस एडनॉन गिब्रियसिस जी हैं, ठीक है, आप याद रख लीजिए। और हेडक्वार्टर जो है वो जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में है डब्ल्यू एच ओ का, ठीक है। आगे बात करते हैं the second phase of Nadu Nedu initiative has been launched in Andhra Pradesh with the budget of 4500 crores to remodel 16,000 government schools across Andhra Pradesh, ठीक है। सो पैंतालीस सौ करोड़ रुपया खर्चा जाएगा, सोलह हज़ार स्कूल का जो है वो एक तरह से उनको स्मार्ट स्कूल्स बना दिया जाएगा, स्मार्ट क्लासरूम्स बना दिया जाएगा, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो ठीक किया जाएगा, ठीक है। और ये आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा किया जा रहा है, नाडू नेडू इनिशिएटिव के द्वारा, ठीक है। सो सीएम जो है वो वाई एस जगनमोहन रेड्डी जी हैं और कैपिटल जो है वो वहाँ की अमरावती है, ठीक है। तेलंगाना की जो है वो अब हैदराबाद हो गई है, आंध्र प्रदेश से ही अलग हुआ है तेलंगाना, ठीक है। सो वहाँ भी हैदराबाद है और आंध्र प्रदेश की अमरावती है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं the rice distribution, the rice distributed under various government schemes including PDS, मतलब पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जो कि हमारे कम जो सस्ते राशन वाली दुकानें जो होती हैं, ठीक है। And mid day meals in school will be fortified by twenty O twenty four. So fortified का मतलब इनको और स्ट्रॉन्ग किया जाएगा 2024 तक, ठीक है। सो आगे बात करते हैं Odisha, Telangana, Tamil Nadu, Madhya Pradesh and West Bengal Pollution Control Board have been rated the most transparent in disclosing key environment and governance related information in the public domain. So ये पांच जो हमारी, सॉरी, पांच जो स्टेट्स हैं जो हमारी, ये इनको अभी अभी मोस्ट ट्रांसपेरेंट बताया गया है, जो कि की गवर्नमेंट, सॉरी, इन्वायरमेंट और गवर्नेंस रिलेटेड इंफॉर्मेशन के लिए, जो कि पब्लिक डोमेन को प्रोवाइड करती हैं। मतलब कोई भी पब्लिक जो है वो इजीली एक्सेस कर सकता है इन्फॉर्मेशन, जान सकता है कि गवर्नमेंट की कौन सा इनिशिएटिव जो है इन्वायरमेंट के लिए चल रहा है या गवर्नमेंट का कौन सा इनिशिएटिव किस चीज़ के लिए चल रहा है, मतलब ट्रांसपेरेंसी है वहाँ पे, ठीक है। सो कौन कौन सी स्टेट्स हैं? उड़ीसा, तेलंगाना, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश एंड वेस्ट बंगाल, ठीक है। आगे बात करते हैं Chhattisgarh CM Bhupesh Baghel has announced the creation of 4 new districts in the state as well as the development of park exclusively for women in all the districts of the state, ठीक है। सो छत्तीसगढ़ के सीएम ने जो है वो अनाउंस किया है कि 4 नए डिस्ट्रिक्ट्स बनाए जाएंगे, ठीक है, और डेवलपमेंट पार्क्स भी बनाए जाएंगे, सॉरी पार्क्स भी डेवलप किए जाएंगे और ये स्पेशली वुमेंस के लिए किया जाएगा, ठीक है, और ये हर एक डिस्ट्रिक्ट में बनाए जाएंगे, ठीक है। और कैपिटल जो है वो रायपुर है छत्तीसगढ़ की, और सीएम जो हैं वो भूपेश बघेल जी हैं, ठीक है। Ladakh will host the first edition of the Himalayan film festival 2021। So याद रखेंगे ये फर्स्ट एडिशन हम होस्ट कर रहा है लद्दाख, ठीक है, द हिमालयन फिल्म फेस्टिवल। और लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है वहाँ के? आर के माथुर जी हैं, ठीक है। So Odisha CM Naveen Patnaik announced that his government will provide smart fitness cards below Biju Swasthya Kalyan Yojana, ठीक है। सो सीएम नवीन पटनायक जी हैं जो कि उड़ीसा के सीएम हैं, इन्होंने अनाउंस किया है कि ये जो है फिटनेस कार्ड्स प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, और कौन सी स्कीम के अंतर्गत? बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना के अंतर्गत, ठीक है। सो होगा क्या इसमें कि सभी को जो है, किसी को कोई अगर बीमारी है तो उसमें ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है, हर किसी इंसान का जो है वो फिटनेस कार्ड बनेगा, ओके। सो नेक्स्ट बात करते हैं Uttar Pradesh state government has launched operation Langda where the police have encountered at least 3,302 alleged criminals in 8,742 encounters, ठीक है।
Leaving several of them with bullet wound on their legs. ठीक है, सो आप समझ ही गए होंगे क्यों इसे ऑपरेशन लंगड़ा बोला जा रहा है। इसमें जो है वो जो भी क्रिमिनल्स होते हैं उनको एनकाउंटर में जो है वो मारा नहीं जाता, उनकी लेग पे शूट कर दिया जाता है। ठीक है, और याद रख लेंगे आप कहाँ पे चलाया गया है, ये उत्तर प्रदेश में चलाया गया है। सो सीएम जो है वो वहाँ के योगी जी हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं एक्सरसाइज कॉनकन जो है वो इंडियन नेवी और ब्रिटिश रॉयल नेवी के बीच में हो होती है। ठीक है, सो अभी होगी ये तो याद रखेंगे आप। नेक्स्ट बात करते हैं Jammu and Kashmir has launch the Karkhandar scheme for the upliftment of artisans of weavers through training. ठीक है, सो जम्मू कश्मीर जो है वो कारखानदार स्कीम के अंतर्गत जो है वो आर्टिस्ट और वीवर्स जो बुनते हैं, कपड़ा बुनते हैं, ठीक है, उनकी ट्रेनिंग करवाएगा। ठीक है, और उनको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देने की कोशिश करेगा। ठीक है, आगे बात करते हैं the Uttar Pradesh government has decided to set up a training centre for anti terrorism squad commandos in Saharanpur Deoband. ठीक है, सो उत्तर प्रदेश ने डिसाइड किया है ट्रेनिंग सेंटर बनाने के लिए। ठीक है, कमांडोज के लिए बनेगा ये, एंटी टेररिस्ट स्क्वाड के लिए। ठीक है, सहारनपुर में बनेगा और ये देवबंद में बनेगा। ठीक है, आगे बात करते हैं गाज़ियाबाद जो कि यूपी में है, is the second most polluted city in city out of the 50 most polluted cities in the world in 2020 by a report prepared by British company House Fresh. ठीक है, सो गाज़ियाबाद को जो है वो मोस्ट इंडिया में तो सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटी है गाज़ियाबाद, और वर्ल्ड में सेकंड नंबर पे आती है। फर्स्ट पे हो तो होतान आती है चाइना की। ठीक है, आगे बात करते हैं Jammu and Kashmir has launch a mobile application name Proof to bring more transparency and accountability to the governance system. ठीक है, सो प्रूफ नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन सिस्टम एप्लीकेशन चलाई गई है, मोबाइल एप्लीकेशन। ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा चलाई गई है ताकि गवर्नमेंट सेक्टर में ट्रांसपेरेंसी आए। ठीक है, आगे बात करते हैं Delhi will inaugurate India's first smog tower. ठीक है, तो स्मोक टावर टावर क्या करता है, इन्वायरमेंट से कार्बन को खींच लेता है। ठीक है, सो दिल्ली में हो रहा है first time inaugurate smog tower. ठीक है, आगे बात करते हैं the Universal Service Obligation Fund has signed an agreement with Bharat Sanchar Nigam Limited to make available high quality and high speed internet facilities to states in the north eastern region of India. ठीक है, सो बी एस एन एल के साथ जो है वो कोलैबोरेशन हुई है, मतलब एक एग्रीमेंट साइन किया गया है यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड के द्वारा, ठीक है, और हाई स्पीड इंटरनेट देने के लिए इस पे बात की गई है। और कहाँ देने के लिए बात की गई है? नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, ठीक है। सो आगे बात करते हैं, Rajasthan state has emerged as a leading state in trading at national agriculture market. So e एक तरह से ई मार्केट्स भी जिनको बोलते हैं, सो लीडिंग स्टेट जो है वो हमारी राजस्थान है, ठीक है। आगे बात करते हैं, Chhattisgarh state has launch Rajiv Gandhi Gramin Bhumiheen Mazdoor Nyay Nyay Yojana, ठीक है, जो कि बेनिफिट करेगी 12 लाख फार्मर्स को, ठीक है, जो कि लैंडलेस फैमिलीज़ होती हैं, ठीक है। आ, याद रखेंगे आप कहाँ की गवर्नमेंट ने चलाया है ये, तो छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट ने ये चलाया है, ठीक है। आगे बात करते हैं, in Jammu and Kashmir the army organise a 400 kilometre Jazba e Tiranga relay marathon, ठीक है। सो 400 किलोमीटर की एक मैराथन की गई जम्मू और कश्मीर में आर्मी के द्वारा, ठीक है, और इसका नाम रखा गया जज्बा ए तिरंगा, ठीक है। आगे बात करते हैं, Rajasthan state release 8 postal covers, ठीक है। पोस्टल कवर्स मतलब कि एक तरह से एनवलप्स जो हम लगाते हैं कि जब भी हमने कोई पोस्ट करनी होती है चीज़, ठीक है, on the states arts craft and culture, जो जिसके ऊपर स्टेट का आर्ट क्राफ्ट और कल्चर की जो है वो झलकियाँ देखने को मिल जाएंगी आपको, ठीक है। आप याद रख लीजिए 8 ऐसे पोस्टल्स जो हैं वो गवर्नमेंट के द्वारा चलाए गए हैं। आगे बात कर लेते हैं, Amazon has launch the voice of Amitabh Bachchan as a part of its efforts to amuse existing users and attract new customers. देख ही लिया होगा आपने, टीवी पे ऐड आ रही है आजकल अमेजॉन की, यूट्यूब पे भी आ रही है, ठीक है। सो अमिताभ बच्चन जी की आवाज़ को यूज़ किया गया है एलेक्सा के साथ साथ, ठीक है, ताकि नए कस्टमर्स को भी अट्रैक्ट किया जाए। ओके, सो आगे बात कर लेते हैं, Delhi Chandigarh highway has become the country's first EV friendly highway. So मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल फ्रेंडली हाईवे बना, अ, बना है, मतलब दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे जो है, ठीक है। सो याद रख लेंगे ये जो भी मेरे को इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट currentaffairs लगते हैं, ठीक है, सो मैं वो ज़रूर ऐड कर देता हूँ। और thanks for watching our channel Study Genes, और प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, और सब्सक्राइब भी कर लीजिए चैनल को, और प्लीज़ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा।
और हम हर संडे आपके लिए बनाते हैं weeklycurrentaffairs. सो अगर आप हमारे साथ साथ पढ़ते रहेंगे सो बहुत अच्छा होगा, बिकॉज एकदम से अगर एग्ज़ाम के टाइम पे आप पढ़ने लगेंगे तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं पढ़ने के लिए। सो आप इतना सब कुछ एक साथ मैनेज नहीं कर सकते, इसलिए साथ साथ में थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहिए। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ कि छोटी वीडियो बने, बट ऑब्वियसली आपको पता ही है सात दिन के currentaffairs होते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट तो लिखने ही पड़ते हैं, बिकॉज एग्जामिनर का कोई पता नहीं होता कहाँ से क्वेश्चन डाल दे। So thanks for watching. So see you on next Sunday. Till then take care, and if you not subscribe to our channel so please subscribe it, and thanks for watching.